हाँ बच्चों, कैसे हो? तो नव वर्ष की सभी को शुभकामनाएं। तो I hope आपका पेपर अच्छा गया होगा। माइनर नंबर ये आपका सेवन था टेस्ट सीरीज का, है ना। कोई डाउट अगर रहा है तो अपन लोग वन बाय वन सारे क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो शुरू करें, आओ। तो क्वेश्चन नंबर 91 जो है ये एनिमल किंगडम से रिलेटेड क्वेश्चन है, जिसमें एस्केलमिन्थीज जो है उसके रेस्पेक्ट में पूछा कि उनको राउंड वॉर्म क्यों कहते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि क्रॉस सेक्शन जो है उसके अंदर ये सर्कुलर या राउंड जो है वो अपीयर होते हैं ना, इसलिए इनको जो है वो राउंड वॉर्म कहा गया है। थोड़ा सा इसका अपन लोग कलर चेंज कर लेते हैं। क्रॉस सेक्शन में ये राउंड होते हैं इसलिए राउंड वॉर्म। तो आंसर क्या होना चाहिए? स्पाइरल बॉडी दे दिया इसलिए थोड़ा सा गड़बड़ है। Their body is circular in cross section है ना, सर्कुलर है क्रॉस सेक्शन में इसलिए सही है। तो अनुप्रस्थ काट में इनका शरीर गोल होता है। ओके, तो आंसर नंबर टू। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो है वो डेवलपमेंट के रेस्पेक्ट में, और आप लोग जानते हैं डेवलपमेंट एक तो डायरेक्ट होता है और एक इनडायरेक्ट होता है। डायरेक्ट डेवलपमेंट के अंदर लार्वल स्टेज नहीं होती, लेकिन इनडायरेक्ट डेवलपमेंट जो है उसके अंदर लार्वल स्टेज होती है। तो यहाँ पर कुछ एनिमल्स हैं जिसके अंदर मोस्ट ऑफ जो है वो नॉन कॉर्डेट है और एक जो है वो कॉर्डेट है। तो स्कॉर्पियन जो है बिच्छू, ये एक ऑर्थोपोड्स है, और इसके अंदर अगर देखें तो इसमें पूछा है कि इनडायरेक्ट डेवलपमेंट किसमें है ना, तो बिच्छू जो है उसके अंदर डायरेक्ट डेवलपमेंट जो है वो नहीं है। अर्थवॉर्म वो भी डायरेक्ट डेवलपमेंट से रिलेटेड नहीं है, मतलब उसमें भी लार्वल स्टेज नहीं होती है। शार्क जो है उसके अंदर भी डायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं होता है, वो एक फिश है, है ना। और वर्टिब्रेट्स में फिश जो है उनमें डायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब इनडायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं होता, डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, मतलब लार्वल स्टेज एब्सेंट होती है। एम्फीबियन में जरूर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, उसके बाद में रेप्टाइल्स, बर्ड्स, मैमल्स सब में डायरेक्ट डेवलपमेंट है। तो स्कॉर्पियन जिसमें जिसको आप लोग कह सकते हो कि, कि ये तो एक विविपेरस है, है ना। और अर्थवॉर्म डायरेक्ट डेवलपमेंट है, शार्क डायरेक्ट डेवलपमेंट है, लेकिन जो बटरफ्लाई है ना, ये जो इंसेक्ट है इसके अंदर डायरेक्ट डेवलपमेंट होता है ना, सॉरी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है, तो इसके अंदर लार्वल स्टेज प्रेजेंट होती है। तो आंसर हो जाएगा फोर। वाटर वेस्कुलर सिस्टम के रेस्पेक्ट में बात की गई है, और वाटर वेस्कुलर सिस्टम जो वो इकाइनोडर्मेट्स का करेक्टर है, और वाटर कैनाल सिस्टम या वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम पोरीफेरा का फीचर है। तो इसमें वाटर वेस्कुलर सिस्टम पूछा है तो अपने को इसमें सर्च करना है इकाइनोडर्मेट, तो ये आंसर नंबर थर्ड हो जाएगा। स्पॉन्ज जो उसके अंदर वाटर कैनाल या वाटर ट्रांसपोर्ट सिस्टम होता है। हुकवॉर्म जो है वो एस्केलमिन्थीज का ही मेंबर है, जिसमें एनकाइलोस्टोमा जो है उससे रिलेटेड है।
ओके, यहाँ पर कुछ इनवर्टिब्रेट्स दे रखे हैं, जिसमें अगर हम लोग ए की बात करें तो ये ओरिलिया है, जेलीफिश है ना, और एडेम्सिया सी एनिमोन दोनों ही सिलेंट्रेट हैं, स्टिंगिंग सेल है और ये प्लूरोब्रेंकिया है, है ना, टीनोफोर। तो ए के लिए प्लूरोब्रेंकिया नहीं, ये वाला गलत हो गया। ए ओरिलिया ठीक है, बी एडेम्सिया ठीक है, सी नाइडोब्लास्ट ठीक है और डी प्लूरोब्रेंकिया सही है, तो आंसर हो जाएगा सेकंड। ओके, यहाँ पर दो जो एनिमल आपको दिखाए गए हैं या जो दिए गए हैं, इसमें दोनों ही प्लेटी हेलमिन्थीज हैं। इसके अंदर एक जो है फेशियोला हेपेटिका है, है ना, और दूसरा जो है वो प्लेटी हेलमिन्थीज है, और सॉरी टीनिया सोलियम प्लेटी हेलमिन्थीज का ही मेंबर है। और इसके अंदर अगर हम लोग देखें तो ये जो एनिमल है इसके अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है, और अगर इसकी बात करें तो इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट है लेकिन इनकम्प्लीट टाइप का। इसके अंदर कॉमन ओपनिंग होती है, माउथ और एनस जो है वो कॉमन ओपनिंग जो है वही माउथ और एनस के फॉर्म में बिहेव करती है। तो इसके लिए अपने को करेक्ट वन देखना है। तो जैसे लिखा है digestive system well develop in A, नहीं, ए के अंदर डाइजेस्टिव सिस्टम होता ही नहीं है, और ये अपनी बॉडी की जो डोर्सोवेंट्रली फ्लैट सरफेस है इससे डायरेक्टली न्यूट्रिएंट को जो है वो एब्जॉर्ब कर लेता है। तो एक तरीके से इसका एक अच्छा अडेप्टेशन भी है ये। और सेकंड अगर बात करें, B is free living fluke, नहीं, बी फ्री लिविंग नहीं है, ये एंडोपेरासाइट है और डाइजेनेटिक एंडोपेरासाइट है, जिसके अंदर दो होस्ट चाहिए। आप लोग जानते हैं कि जैसे कुछ मैमल जैसे प्राइमरी होस्ट शिप है और स्नेल सेकेंडरी होस्ट है इसका, है ना, तो डाइजेनेटिक एंडोपेरासाइट है, तो बी भी गलत हो गया। A and B both are free living, नहीं, फ्री लिविंग तो है ही नहीं, दोनों ही एंडोपेरासाइट है। फिर क्या है, B possesses an oral and ventral sucker, बिल्कुल सही है, ये तो इसका है ओरल सकर और ये वाला जो है वो है वेंट्रल सकर। ओरल सकर जो है उसके डबल फंक्शन है, attachment as well as suction of food, और वेंट्रल सकर जो है उसका फंक्शन केवल अटैचमेंट से है, फूड के सक्शन से वो रिलेटेड नहीं है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका फोर, क्योंकि इसके अंदर करेक्ट पूछ रहा था। पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर, ये आप लोग जानते हैं सिलेंट्रेट में फाइसेलिया का ही दूसरा नाम है। एट कॉम्प्लेट है ना, एट कॉम्प्लेट जो सिलिएटेड होती है, फ्यूज सीलिया होती है और लोकोमोशन में हेल्पफुल है, और ये जो है वो टीनोफोर जो है उनसे रिलेटेड है। टीनोफोरा तभी नाम दिया गया, टीनोफोरा कॉम्ब बियर के लिए ना। नेक्स्ट फिर यहाँ पर जो दो डायग्राम दिए गए हैं, एक मेल है और एक फीमेल है, और दोनों ही राउंड वॉर्म है, एस्केलवेंथीज है, जिसमें ये जो मेल और ये वाला, ये वाली फीमेल। मेल जो है उसका पोस्टीरियर पार्ट मुड़ा हुआ कर्व्ड है और फीमेल का पोस्टीरियर पार्ट जो वो स्ट्रेट होता है ना। आ, और इसके रेस्पेक्ट में अपने को क्या देखना है, करेक्ट देखना है, ठीक है। तो Hmm, it has well developed muscular pharynx, बिल्कुल सही कह रहा है। और ये एनसीईआरटी की लाइन है, इनकी जो मस्कुलर फेरिक्स है काफी डेवलप होती है और, अ, होस्ट की बॉडी में ये क्योंकि एज एंडोपैरासाइट है तो होस्ट की बॉडी से न्यूट्रिएंट को सक करने के अंदर ये हेल्पफुल होती है। फिर excretion by general body surface नहीं, ऐसा नहीं है, इनके अंदर, अ, ट्यूब सिस्टम होता है जिसको एक तरीके से एच शेप रिनेट सेल कहते हैं, वो इसमें हेल्प करती है। साइजोसिलोमिक, अ, नहीं है ये, ये सूडोसिलोम है, है ना। और बायलेटरल सिमेट्री तो है, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, डिप्लो, डिप्लो नहीं है, ये जो है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक है, ट्रिप्लोब्लास्टिक ये है, ठीक है। तो पूछा क्या गया था, करेक्ट वन पूछा था और करेक्ट जो है वो फर्स्ट हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हम्म, मेंटल कैविटी, अ, ऑर्थोपोड जो है, सॉरी मोलस जो है उनसे रिलेटेड है। और आप लोग जानते हैं मोलस की जो बॉडी है वो head, visceral hump, muscular foot जो है उसमें डिवाइडेड होती है, और उनका जो विसरल हम्प है और मेंटल मेम्ब्रेन है उसके बीच में ये कैविटी होती है। एनसीईआरटी की लाइन है, है ना। तो मेंटल कैविटी के लिए हमें याद रखना है, अ, dorsal visceral hump and mantle layer या मेंटल मेम्ब्रेन, है ना। अ, वेंट्रल मस्कुलर फुट से तो रिलेटेड है ही नहीं ना, मस्कुलर फुट को तो अपन लेंगे नहीं, हेड और डोर्सल हम्प नहीं, अ, विसरल हम्प और मेंटल मेम्ब्रेन या लेयर के बीच में। इनकरेक्ट देखना है। मोनोसाइट जो है वो, अ, मैक्रोफेज के अंदर ही चेंज होती है, तो उनका हिपेरिन सिक्रेशन से कोई रिलेशन नहीं है। हिपेरिन तो मास्ट सेल हो गई और ये, अ, जो बेसोफिल है वो इससे रिलेटेड है, एंटी कोएगुलेंट जो है उसकी फॉर्म में वर्क करता है। लिम्फोसाइट जो है वो एंटीबॉडी फॉर्मेशन से रिलेटेड है, बी लिम्फोसाइट प्लाज्मा सेल में कन्वर्ट होने के बाद में। न्यूट्रोफिल फैगोसाइटोसिस से रिलेटेड है, सही है। और इओसिनोफिल जो है वो कुछ एलर्जिक रिएक्शन से रिलेटेड है। और इनकरेक्ट पूछा था तो अपना आंसर हो जाएगा first. Okay, ligament and tendons जो है वो किसके एग्जांपल है? तो लिगामेंट जो है वो तो हो गए आपके क्या, स्नायु, और टेंडन जो है वो क्या हो गए, कंडरा। और लिगामेंट और, अ, जो टेंडन है ये दोनों ही डेंस रेगुलर कनेक्टिव टिश्यू के एग्जांपल है। लिगामेंट, अ, बोन को बोन से कनेक्ट करता है और टेंडन बोन के साथ मसल को कनेक्ट करता है। तो यहाँ पर फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू है जो परफेक्ट आंसर हो जाएगा। वेस्कुलर नहीं है, एपिथेलियल नहीं है, एरियोलर नहीं, ठीक है। केराटिनाइज डेड लेयर है स्किन के रेस्पेक्ट में, तो ये स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस केराटिनाइज एपिथेलियम होती है ना, तो स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस, कॉलमनर नहीं है, सिंपल है नहीं, सूडो स्ट्रेटिफाइड नहीं, स्किन के लिए है। अ, फाइब्रिनोजन एक एंटीकोएगुलेंट है और ये, अ, लिवर से प्रोड्यूस होता है और ब्लड के अंदर ब्लड प्लाज्मा का पार्ट है, और जब भी चोट लगती है तो ब्लड क्लोटिंग के अंदर हेल्प करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, found in blood and formed by liver.
ब्लड में प्रेजेंट होता है और जो लीवर है वो इसको प्रोड्यूस करता है ना। बोन मेरो नहीं, डब्ल्यूबीसी नहीं और यूनि यूरिनिफेरस ट्यूब्यूल भी नहीं। सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर एक सेल जंक्शन के रेस्पेक्ट में क्वेश्चन है और ये जंक्शन ऐसा होना चाहिए जो दो सेल्स जो है उनके बीच से सब्सटेंस के लीकेज को या फ्लो को प्रिवेंट करे। हम लोग जानते हैं ये टिश्यू, ये जो जंक्शन है वो टाइट जंक्शन की बात ही यहाँ पर की जा रही है, क्योंकि टाइट जंक्शन ही ऐसा करता है, क्योंकि गैप जंक्शन तो दो सेल के साइटोप्लाज्म को कनेक्ट करता है। डेस्मोसोम दो सेल के बीच में एज ए सीमेंटिंग, मतलब उन दोनों को आपस में कनेक्ट करने की कोशिश करता है। और इंटर इंटरडिजिटलेशन जो है वो एक टाइप का अंतरांगुली बंधन है जो एडेशन जंक्शन का ही एक टाइप है, है ना। तो इसके अंदर आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर कुछ पॉइंट्स दिए हैं स्केलेटन मसल के रेस्पेक्ट में और अपने को उसमें पूछा क्या है, करेक्ट वन। ओके, अभी चेक कर लेते हैं। Their activities are under voluntary control of the nervous system, बिल्कुल परफेक्ट सही है। नेक्स्ट है they are located in inner wall of visceral organ, नहीं, इनर वॉल जो है विसरल ऑर्गन की वो तो स्मूथ मसल से रिलेटेड है ना, तो ये वाला भी यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगा। They are primary involve in locomotion action and change in body posture, बिल्कुल सही है, स्केलेटन मसल के लिए सही है ये। They have no striped appearance, नहीं, ये वाला गड़बड़ हो गया। तो पूछा था करेक्ट है ना स्केलेटन के लिए, तो A and C, A and C answer हो जाएगा फोर। ठीक है, चले आगे। जर्मिनल एपिथेलियम के रेस्पेक्ट में है, जो कि सिंपल क्यूबोइडल एपिथेलियम होती है, ओवरी के अंदर, ओवरी को बाहर से कवर करती है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल के अंदर भी होती है ना। तो ब्लड वेसल नहीं, एक्सोक्राइन सेल नहीं, एंडोक्राइन सेल नहीं, internal lining of seminiferous tubules है ना, जो टेस्टिस के अंदर होती है। प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल पीसीटी की बात की जा रही है नेफ्रॉन के अंदर, जहां पर मैक्सिमम रीअब्जॉर्प्शन होता है, अगर उसको हटा दिया जाए तो यूरिन जो डाइल्यूट हो जाता है ना। और वहां पे ऐसा क्यों हो पाता है, क्योंकि वहां की सेल्स में जो सिंपल क्यूबोइडल सेल्स है जिनकी फ्री सरफेस पे माइक्रोविलाई है, ये रीअब्जॉर्प्शन की सरफेस एरिया को इंक्रीज करती है। तो brush border simple cuboidal epithelium, third answer. Okay, तो यहाँ पर कुछ टिश्यू दे रखे हैं और ये जो फिगर है इनके रेस्पेक्ट में अपने को करेक्ट वन देखना है ना। ओके, आ, क्या पूछा, करेक्ट लोकेशन एंड फंक्शन से रिलेटेड। तो आ, यहाँ देखें ए के लिए, पहले ऑप्शन डी के लिए दिया है ना, डी तो कार्डियक मसल है, तो इसमें क्या दिया, स्मूथ मसल टिश्यू गलत, कार्डियक होना चाहिए था। ए क्या है, कोलमनर, कोलमनर एपिथेलियम तो ठीक है, लेकिन नेफ्रॉन दे रखा है लोकेशन, नेफ्रॉन में कोलमनर एपिथेलियम नहीं है, नेफ्रॉन में तो सिंपल स्क्वेमस है और सिंपल क्यूबॉइडल है, है ना। नेक्स्ट फिर बी की बात करते हैं, ग्लैंडुलर एपिथेलियम, बी ग्लैंडुलर है, सिंगल सेलुलर ग्लैंड्स होती है, और जैसे गॉबलेट ग्लैंड है ना, इंटेस्टाइन में मिलती है और सिक्रेशन का फंक्शन करती है, ये तो ठीक है। सी वाला रोंग कैसे है? C dense regular connective tissue है, कोलेजन फाइबर दे रखा है कार्टिलेज के अंदर, और इसको जो है attach skeletal muscle to bone है ना। और लेकिन यहाँ पर आप लोग देखें कि कार्टिलेज दे रखा है, इसकी जगह यहाँ पर होना चाहिए था क्या, टेंडन, ठीक है, इसलिए ये वाला भी यहाँ पर रॉन्ग हो गया, तो थर्ड आंसर हो जाएगा। ओके, ये एक ऑर्थोपोड है और अरेक्निडा क्लास का मेंबर है, जिस जिसके अंदर आठ पेयर है ना। हालांकि इनके अंदर एंटीना जो है वो एब्सेंट होती है। क्रस्टेशियन के अंदर टू पेयर एंटीना होते हैं, लेकिन जो अरेक्निडा मकड़ी और बिच्छू है ना, स्पाइडर एंड स्कॉर्पियन, इनके अंदर एंटीना एब्सेंट होती है। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है इसके अंदर वो आ, किस फॉर्म में है अगर उसकी बात करें तो देखो कि जो एक्वेटिक जो क्रस्टेशियन है उनके अंदर गिल्स होते हैं ना। बुक गिल्स की बात करें तो आ, ये जो लिमुलस है किंग क्रैब, इसमें बुक गिल्स होते हैं। इंसेक्ट में ट्रैकिया होती है, लेकिन स्पाइडर एंड स्कॉर्पियन जो है टेरिस्ट्रियल जो है इनके अंदर बुक लंग्स होते हैं ना। तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के रेस्पेक्ट में अगर देखें तो होना चाहिए बुक लंग्स, बुक लंग्स दे रखा है तीनों ही ऑप्शन में। ओके, एक्सक्रीटरी सिस्टम के लिए कॉक्सल ग्लैंड होती है, कॉक्सल ग्लैंड एंटीनरी नहीं होती, एंटीनरी ग्लैंड क्रस्टेशियन के अंदर होती है। ओके, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर की बात की, नंबर ऑफ वॉकिंग लेग है ना, तो इनके अंदर चार पेयर लेग के होते हैं, फोर पेयर फोर पेयर सही है। और फिर क्या दिया है, नंबर ऑफ एंटीना, एंटीना इनके अंदर नहीं है, एंटीना एब्सेंट है तो जीरो, तो आंसर क्या हो जाएगा सेकंड, सेकंड आंसर इसमें परफेक्ट हो गया। मैचिंग वाला क्वेश्चन है, ओके मैचिंग वाले क्वेश्चन को देख लेते हैं एक मिनट, इसको हटाते हैं। <clears throat> तो देखें मैल्पीगियन ट्यूब्यूल की बात करें तो इंसेक्ट का करेक्टर है ये, और इसको अपन रिलेट कर सकते हैं किससे, लोकस से। एंटीनरी ग्लैंड क्रस्टेशियन प्रॉन से हो जाएगी। फ्लेम सेल जो है वो टैपवर्म प्लेटीहेल्मिन्थीज की हो गई। और एक्सक्रीटरी ट्यूब जैसे रिनेट सेल ट्यूब की फॉर्म में होती है, इनके अंदर एच शेप्ड ऐसी स्ट्रक्चर होती है, ऐसी ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, और वो एक्सक्रीटिव पोर की फॉर्म में एस्केलमेंथीज की बॉडी में ओपन होती है ना। तो ये हो जाएगा किसके लिए, हुकवर्म के लिए ना। तो आप लोग इस तरीके से मैच कर सकते हैं। तो फर्स्ट का सी, फर्स्ट का सी ये रहा ना, इसमें भी है, और सेकंड का डी, सेकंड का डी इसमें भी दिया है, थर्ड के अंदर ए, थर्ड में ए ये रहा, और फोर्थ में बी, फोर्थ में बी, तो आंसर हो जाएगा सेकंड।
Which character not matched with ctenophore phylum, ctenophore के रेस्पेक्ट में है, है ना। सेक्स जो है उनके अंदर सेपरेट होते हैं, नहीं ये जो है वो मोनोसियस होते हैं, सेपरेट नहीं होते। और not match पूछा था, पूछा था ये हो गया। ओनली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनके अंदर होता है, एसेक्सुअल इनके अंदर एब्सेंट होता है, सही है। डाइजेशन प्रोसेस सिलेंट्रेट की तरह है, मतलब पहले एक्स्ट्रा सेलुलर और बाद में इंट्रासेलुलर, ये भी सही है। बॉडी जो है वो रेडियल सिमेट्रिकल होती है और डिप्लोब्लास्टिक होती है, ये भी सही है। इनकरेक्ट पूछा था जो कि कौन सा हो जाएगा, first. Select echinodermate which commonly known as brittle star, है ना। तो uh, एक इकाइनोडर्मेट्स के लिए अगर ब्रिटल स्टार की बात करें तो वो है ऑफियोथ्रिक्स, ठीक है। पैरागेस्ट्रिक कैविटी जो है वो पोरीफेरा में होती है और गैस्ट्रोवेस्कुलर कैविटी सिलेंट्रेट के अंदर होती है ना, तो आंसर हो जाएगा सिंपल सा है सेकंड। टोटीपोटेंट सेल पूछिए पोरीफेरा के अंदर, और पोरीफेरा में जो टोटीपोटेंट सेल है वो है आर्कियोसाइट, जो अनडिफरेंशिएटेड होती है, बॉडी की किसी भी सेल का फॉर्मेशन कर सकती है, इसलिए इनके अंदर रीजनरेशन पावर होती है। और जो सिलेंट्रेट है उनके अंदर टोटीपोटेंट सेल जो है वो है इंटरस्टिशियल सेल, ठीक है। चले आगे। Which of the following sponge is found in fresh water? Fresh water uh, जो स्पॉन्ज है आप लोगों ने पढ़ा है स्पॉन्जिला, सिंपल सा आंसर था स्पॉन्जिला। ओके, एक वेक्टर की फॉर्म में कोई ऑर्थोपोड जो हमारे अंदर डिजीज फैला सकते हैं, तो एक the carrier of malaria ना, मलेरिया के लिए एनोफिलीज हो जाएगा। The phylum arthropod is named so because of presence of arthropods, मतलब जॉइंटेड अपेंडेजेस, इनके अंदर जो अपेंडेजेस है, एंटीना है, माउथ पार्ट है, इनके जो लेग्स है, उन सब के अंदर जॉइंट होते हैं ना, और इसीलिए ये ऑर्थोपोड कहलाते हैं। फर्स्ट आंसर हो जाएगा। कॉम्ब जेलीज है ना, तो कॉम्ब जेली जो है वो टीनोफोर के लिए यूज किया गया है, लेकिन जेलीफिश जो है वो सिलेंट्रेट के लिए यूज किया गया है, तो वो हो जाएगा नाइडेरियंस, तो आंसर हो जाएगा थर्ड। बायोलुमिनेसेंस मतलब अंधेरे में डार्क के अंदर लाइट का इमिशन करना, तो ये एक एंजाइमेटिक प्रोसेस है, और ये जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो फाइलम टिनोफोरा का है, उस फाइलम के सारे ही मेंबर ऐसा रिप्रेजेंटेशन करते हैं ना। तो कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर पूछा था bioluminescence well marked in which of the following phyla, यानी सारे मेंबर में होना चाहिए, तो आंसर हो जाएगा टिनोफोरा, ठीक है। Canal system of Porifera is not connected with, मतलब लोकोमोशन से रिलेटेड नहीं है, गैसियस ट्रांस एक्सचेंज में, न्यूट्रिशन में, एक्सक्रीशन में, उन सब में, इवन रिप्रोडक्शन के अंदर हेल्पफुल होता है ना। तो फूड गैदरिंग है, रेस्पिरेटरी गैस एक्सचेंज है, रिमूवल ऑफ वेस्ट है, लेकिन लोकोमोशन से रिलेटेड नहीं है, लोकोमोशन से रिलेटेड नहीं है, इसलिए फोर्थ आंसर हो जाएगा।
Which of the following statement is false about glands? Glands के रेस्पेक्ट में गलत क्वेश्चन, मतलब गलत ऑप्शन पूछा है। Goblet cell are, goblet cell secrete mucus, सही है, यूनिसेलुलर ग्लैंड है। Exocrine gland possess duct for secretion of mucus, milk, saliva, earwax, digestive enzyme, oil, बिल्कुल ये भी सही है। Glandular epithelium consist of special specialised columnar और क्यूबॉइडल सेल्स, बिल्कुल ग्लैंडुलर एपिथेलियम जो कॉलमनर या क्यूबॉइडल हो सकती है, लेकिन स्क्वैमस जो है वो नहीं होती है। एंडोक्राइन ग्लैंड सिक्रेट एंजाइम नहीं, इसकी जगह हार्मोन आएगा, इसलिए आपका आंसर जो है वो फोर हो जाएगा, गलत पूछा था। Which statement is false about epithelium? Epithelium के लिए जो है वो फॉल्स स्टेटमेंट पूछा है। It provide covering और lining for some part of body, सही है। Uh, cells are compactly packed with little intercellular space, ये भी सही है, एनसीईआरटी की लाइन है। Simple epithelium is composed of single layer, single layer होती है, कंपाउंड में मल्टीपल लेयर होती है। एपिथेलियल सेल हैज पोर नहीं, इसके अंदर रिच या रीजनरेशन की काफी ज्यादा प्रॉपर्टी होती है, पोर नहीं होती, तो यही वाला आंसर इसके अंदर हो जाएगा जो कि गलत है। Okay, squamous epithelium is not found in which part, है ना, कहां नहीं मिलती है? लंग्स एल्वियोलाई में है, न्यूमोसाइट्स हैं, बोमेन कैप्सूल में है जिसको पोडोसाइट कहते हैं, ब्लड वेसल के अंदर है जिसको एंडोथेलियम कहते हैं, है ना। लेकिन जो ग्लैंड्स की डक्ट है वहां पर क्यूबॉइडल एपिथेलियम होता है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? Not found in, है ना, तो थर्ड आंसर हो जाएगा। Which of the following uh, junction facilitate uh, the exchange of cytoplasm of neighboring cells? मतलब पास पास के सेल्स के साइटोप्लाज्म को कनेक्ट करना, small molecule, ion and sometime large molecule का ये ट्रांसपोर्ट कर सकता है। गैप जंक्शन की बात हो यहाँ पर हो रही है। हम्म, अगला जो है, which of the following statement is wrong about connective tissue, है ना, कनेक्टिव टिश्यू के लिए रॉन्ग देखना। They function as a linking and supporting other tissue organ, सही है, एक्सेप्ट ब्लड, ओके ब्लड को छोड़ करके, except blood cells and connective tissue secrete fibre of structural protein, मतलब ब्लड जो है उसके अंदर मैट्रिक्स के अंदर फाइबर नहीं होते हैं, सही है ये भी। फिर in connective tissue fibre give strength and elasticity but not flexibility, नहीं फ्लेक्सिबिलिटी भी प्रोवाइड करता है, तो यही आंसर हो जाएगा, क्योंकि इसके अंदर क्या पूछ रहा था, रॉन्ग। ये सही कैसे, चौथा देख लेते हैं। The range from soft connective tissue to specialised, बिल्कुल सही है, जैसे loose connective tissue, dense connective tissue और स्पेशलाइज्ड कनेक्टिव टिश्यू, एनसीईआरटी ने डिवाइड कर रखा है ना, तो ये भी ठीक है, लेकिन अपना आंसर जो रॉन्ग पूछ रहा है वो थर्ड हो जाएगा।
ओके, यहाँ पर एरियोलर टिश्यू जो है उसके रेस्पेक्ट में बात की गई है ना, और इसमें मैचिंग वाला क्वेश्चन है, करेक्ट आपको आइडेंटिफाई करना है। आप लोग जानते हैं कि ये मैक्रोफेज है और ये फाइब्रोब्लास्ट है, है ना, और ये वाले जो है वो कोलेजन फाइबर है और ये मास्ट सेल है। इस तरीके से आप लोग इसको मैच कर सकते हैं, ठीक है। ओके, ये कार्टिलेज जो है उसका क्रॉस सेक्शन है जिसके अंदर आप लोग देखें ये लैक्यूना है जिसके अंदर कॉन्ड्रियोसाइट आपको नजर आ रही है। ओके, और ये इसके बाहर की तरफ की मैट्रिक्स है बी, ये आरबीसी है और ये जो है वो डब्ल्यूबीसी है ना, और इसके अंदर अपने को करेक्ट पूछ रहा है तो ए कार्टिलेजिनस सेल, ए जो वो कार्टिलेजिनस सेल है सही है, सी डब्ल्यूबीसी नहीं, सी तो आरबीसी है, डी प्लेटलेट्स, डी प्लेटलेट नहीं, डी तो डब्ल्यूबीसी है, और बी आरबीसी, बी आरबीसी नहीं, ये भी गड़बड़ हो गया, तो आंसर हो जाएगा first. Which of the following tissue is more prone to cancer? Okay, cancer maximum जो टिश्यू है जो कैंसर से रिलेटेड है वो एपिथेलियल टिश्यू होते हैं, जिनको जो है मैलिग्नेंट कैंसर जो है बोला गया है ना। और ये जो टिश्यू है बॉडी के बाहर भी है, बॉडी के अंदर भी है, मिडल पोजीशन पे भी है, तो मैक्सिमम कैंसर जो है वो इसी टिश्यू से जो है वो रिलेटेड है, एपिथेलियल टिश्यू, क्योंकि ये बॉडी को बाहर से कवर कर रहा है, अंदर की लाइनिंग में भी है, तो ये ज्यादा एक तरीके से जो कार्सिनोजन है उनके कांटेक्ट में आता है, इसलिए ज्यादा प्रोन है ये कैंसर के लिए। 130, which muscle contain the property of both striation and involuntary nature. हम लोग जानते हैं कि स्ट्रिएटेड मसल जो है वो वॉलेंट्री भी है और इनवॉलेंट्री भी है, लेकिन स्मूथ मसल केवल इनवॉलेंट्री होती है। तो यहाँ पर स्ट्रिएशन भी दिया है और इनवॉलेंट्री भी दिया है, यानी ये बात की जा रही है कार्डियक मसल के लिए, तो आंसर हो जाएगा 4। नेक्स्ट फिर which is correct statement, correct अपने को देखना है। Okay, neuroglia are excitable cell, नहीं एक्साइटेबल नहीं है, ये न्यूरॉन जो है उसके लिए सही बैठता है। Neuroglia make up make up more than one half volume of neural tissue, ये सही है ना, 50% से ज्यादा, ये एनसीईआरटी की लाइन है और अपने को करेक्ट पूछा पूछा जा रहा था। Myelin sheath is formed on dendrite, नहीं डेंड्राइट पे माइलिन शीथ नहीं है, माइलिन शीथ जो है वो एक्सोन पे होता है। फिर एपेंडाइमल एपिथेलियम है ये और ब्रेन वेंट्रिकल को कवर करता है, सिंपल कॉलमनर सिलिएटेड होती है, सीएसएफ के फ्लो में हेल्प करती है, तो ये एपिथेलियल टिश्यू है, कनेक्टिव नहीं है, तो आंसर हो जाएगा second. Which tissue is made up of more than one layer of cell and has limited role in secretion and absorption? Secretion absorption में सिंपल एपिथेलियम का रोल होता है और स्ट्रेटिफाइड जो प्रोटेक्शन से रिलेटेड है ना, तो मोर देन वन लेयर वाले जो है उनका सिक्रेशन एब्जॉर्प्शन रोल नहीं है, और ऐसे जो है वो कौन हो जाएंगे, compound epithelium third.
Which one of the following pair of structure distinguish a nerve cell from other type of cell? Nerve cell के अंदर ऐसा क्या है जो दूसरी सेल के अंदर नहीं है? तो वैक्यूल्स फाइबर, अ, नहीं कर सकता डिफरेंशिएट, पेरिकेरियन और डेंड्राइट जो है वो केवल नर्व सेल से ही रिलेटेड है, बाकी सीलिया फ्लैजिला नहीं, अ, क्लोरोप्लास्ट तो बिल्कुल ही गड़बड़ हो गया, माइटोकॉन्ड्रिया तो चलो, अ, एनिमल सेल जो है उससे रिलेटेड है, ये प्लांट सेल वाला हो गया, तो यहाँ पर अपना आंसर हो जाएगा second. Areolar connective tissue does not contain which of the following cells, है ना। तो एनसीईआरटी लिखा है मैक्रोफेज है, फाइब्रोब्लास्ट होती है जो मेन सेल है और मास्ट सेल है, लेकिन गॉबलेट सेल जो है वो एपिथेलियल जो लाइनिंग है ना, जीआईटी है, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, वहां पर म्यूकस सिक्रेशन से रिलेटेड है, जो इससे रिलेटेड नहीं है यहाँ पे, है ना। तो आंसर हो जाएगा 4। फिर which of the following tissue has ability to transfer impulse, और ऐसा टिश्यू जो कंट्रोल कोऑर्डिनेशन से रिलेटेड है वो है न्यूरल टिश्यू, नर्वस टिश्यू, तो आंसर हो जाएगा 4। ठीक है, तो होप, I hope आप लोगों ने एंजॉय किया होगा और डाउट भी क्लियर होंगे। ठीक है, गुड लक।